आमतौर पर जो भी Pancreatitis से जूझ रहे हैं, जो भी Pancreatitis वॉरियर्स है, वो Pancreatitis Diet पर बहुत फोकस करते हैं। सबको लगता है कि ये डाइट हमें बहुत आराम दे रहा है, देता भी है टेम्परेरी, लेकिन असलियत में वो कितना खतरनाक हो सकता है, उसके प्रॉब्लम्स कितने आ सकते हैं और वो डाइट की वजह से आपके ज़िंदगी में आपके ऑर्गन्स को और आपको कितना नुकसान हो सकता है, ये आज मैं इस वीडियो पर बनाने बताने वाला हूँ। अब आमतौर पर जो सोचा जाता है उसके अगेंस्ट कुछ बोला जाए या उससे अलग कुछ बोला जाए तो बहुत सारे लोग नहीं देखते। तो अगर आप उन समझदार लोगों में आते हो जो सभी जानकारी लेना चाहते हैं और पूरी जानकारी लेकर उसका सही इस्तेमाल करना चाहते हैं अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए, अपने स्वास्थ्य को बेहतर बनाने के लिए और चैंपियन बनने के लिए, तो ये वीडियो आपके लिए है। अगर आप उनमें से हो जिन्हें कुछ नहीं सुनना है, जिन्हें लगता है कि उनको सब कुछ पता है और उन्हें जो पता है वो दुनिया का फाइनल सच है, अगर ऐसा कोई है जिसके दिमाग के खिड़की दरवाजे पूरी तरह बंद है, तो ये वीडियो उनके लिए नहीं है। तो चलिए मैं आपको जो आज बताने वाला हूँ, बहुत सोच समझकर, बहुत सारे लोगों से बात करने के बाद, बहुत सारे पेशेंट से वार्तालाप करने के बाद, मेरे जो डॉक्टर्स है, टीम ऑफ डॉक्टर्स है, जो ज़्यादातर पेशेंट्स के साथ संभाषण करते हैं, बातें करते हैं, कंसल्टेशन करते हैं, उनसे बात करने के बाद, ये टोटल ऐसा रिसर्च करने के बाद बनाया हुआ वीडियो है। तो सबसे पहली बात, इसे हल्के में मत लीजिएगा। दूसरी बात, इस इसमें जो आप सीखने वाले हो इसे परखिएगा, सोचिएगा और उसके बाद इसे एक्सेप्ट करना है या रिजेक्ट करना है, ये आपको चॉइस करना है। हाँ, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि आप ही की तरफ बहुत सारे लोगों को जाने अनजाने में डाइट को फॉलो करते हुए, ना सिर्फ Pancreatitis, हाँ, किसी भी जगह आप अगर सिर्फ डाइट के ऊपर बेस्ड हो तो आपके शरीर को बहुत सारे डीप टिश्यू लेवल पर नुकसान हो रहे हैं। तो आप इस वीडियो को जितना ज़्यादा शेयर करेंगे उतना ज़्यादा लोगों तक आप अवेयरनेस पहुंचाकर अपना सोशल सामाजिक जिम्मेदारी को निभाएंगे। और जब हम औरों की मदद करते हैं तो अल्टीमेटली हम अपनी खुद की भी मदद करते हैं। तो चलिए गाइज, मैं doctor Ravi Vairagade, genetic health expert, mind transplant specialist और असंभव बीमारियों के स्पेशलिस्ट के रूप में जाना जाता हूँ, कंसल्टिंग होम्योपैथ हूँ और 25 साल से सिर्फ उन बीमारियों के लिए लड़ रहा हूँ, आपकी ज़िंदगी बेहतर बनाने के लिए लड़ रहा हूँ उन बीमारियों से जिनके बारे में कहा जाता है ये असंभव है, ये इनक्यूरेबल है, नहीं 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 नहीं, ये ठीक नहीं हो सकती।
सिर्फ ऐसी बीमारियों का हम इलाज करते हैं और हमसे जितने लोग जुड़ते हैं उसमें आप 80 टू 90 परसेंट लोग रिवर्सल मोड में शिफ्ट हो जाते हैं, चाहे बीमारी कोई भी हो। आज मैं बात करने वाला हूँ Pancreatitis के बारे में। अगर आपको लगता है मैंने किसी और टॉपिक्स पर वीडियो बनाना चाहिए या इस तरह का जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख सकते हो। और Pancreatitis Diet के बारे में और कोई सवाल हो वो भी लिख सकते हो, मैं उस पर सेपरेटली अलग से वीडियो बनाने वाला हूँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं कि Pancreatitis, Pancreatitis Diet. जैसे ही हम Pancreatitis में डाइट की बात करते हैं, सबसे ज़्यादा लोग इन वीडियो को देखते हैं। सबसे ज़्यादा पॉपुलर टर्म अगर Pancreatitis में कोई है, मतलब जो Pancreatitis से जूझ रहा है, जो Pancreatitis से लड़ रहा है, उसके लिए फेवरेट कोई चीज़ है जो वीडियोस देखते हैं या फिर स्टडी या गूगल सर्च होता है, वो कीवर्ड लिस्ट में सबसे ऊपर आता है Pancreatitis Diet और डाइट इन Pancreatitis. ऐसा क्यों होता है? इसके पीछे एक कारण है। Pancreatitis का एलोपैथिक वाइज कोई इलाज नहीं है, बस एक ही चीज़ है उसमें। सबसे पहले पेशेंट अगर एक्यूट अटैक में है तो उसे भूखा रखा जाए, और जब उसे एक्यूट अटैक से निकल जाए या फिर क्रॉनिक में हो उसके बाद एक रेस्ट्रिक्टेड डाइट दिया जाए। और अगर जो रेस्ट्रिक्टेड डाइट फॉलो नहीं करता उसे अचानक से दर्द उठ जाता है। अब दर्द इतना भयंकर होता है कि मतलब जो उस दर्द को सहन कर रहा है बस वही बता सकता है कितना भयंकर दर्द होता है। मतलब मैंने उस दर्द के बारे में एक्सप्रेशंस क्या सुने हैं, ऐसा लगता है कोई छुरा भोंक रहा है, ऐसा लगता है कोई गरम गरम जो रॉड होता है, लोहे का रॉड सीधा पेट में घुस रहा है और पीठ की तरफ से निकल रहा है। तो इतना भयंकर दर्द होता है। एक ने तो कहा कि सर इससे तो मौत भली, और ये एक ने नहीं, ये बहुत लोगों का कहना है कि सर ये दर्द से तो ऐसा लगता है कि बस मर जाओ, तो इतना भयंकर दर्द होता है। अब इतने भयंकर दर्द को इस बीमारी का इलाज भी नहीं है, दर्द भी भयंकर है, तो भाई कोई भी यही कोशिश करेगा ना कि कैसे भी करके इस दर्द से बचा जाए या कोशिश की जाए कि ये अटैक ना आए या दर्द ना आए। तो यहाँ तक की सोच एकदम सही है। अगर आप सोचते हैं कि नहीं नहीं मैं डाइट फॉलो नहीं करूँगा, मैं शराब नहीं छोड़ूंगा, मैं तंबाकू नहीं छोड़ूंगा, तो फिर आप गलत है। तो डाइट फॉलो करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? जी देखिए, शुरुआती क्षणों में जब भी आपकी बीमारी पता चलती है, एक्यूट हो या क्रॉनिक हो, डाइट फॉलो करना सही है। लेकिन अगर आप इस डाइट पर ज़्यादा देर रहे तो आपको दो तरह के नुकसान होंगे। एक तो डायरेक्ट नुकसान, दूसरा इनडायरेक्ट नुकसान। अब मैं दोनों तरह की नुकसान के बारे में बताता हूँ, क्योंकि मैं जब लिस्ट दूंगा दोनों में से कोई एक रहेगा, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि डायरेक्ट नुकसान क्या होता है और इनडायरेक्ट नुकसान क्या होता है।
डायरेक्ट नुकसान मतलब अगर आप सपोज चार चपाती खाते, अच्छा खासा डाइट था आपका, बढ़िया मस्ती करते थे, बढ़िया काम करते थे और बस पेट भर करके खाते थे, आज वो डाइट मात्र उसका one fifth, one fourth, one sixth रह गया है। सबसे डायरेक्ट जो लॉस होता है वो है वेट लॉस। जी हाँ, आपका जो सेलुलर मास है वो सेलुलर मास कम होते जाता है और सेलुलर मास कम होते होते, वेट लॉस होते होते बहुत सारी और डेफिशिएंसीज भी आती है। मतलब vitamin deficiencies, vitamin D three, vitamin B twelve, vitamin B one, oh my god, करीब करीब सारे विटामिन कम कम होते जाते हैं बॉडी में। तो ये डायरेक्ट लॉस हो गया। अब इनडायरेक्ट लॉस क्या होता है? इनडायरेक्ट लॉस मतलब डाइट ये इतना रेस्ट्रिक्टेड डाइट फॉलो करने की वजह से वो बंदा सोशल सर्कल में जा नहीं पाता, फेवरेट चीज़ें खा नहीं पाता, अपने जो बेस्ट मोमेंट्स है लाइफ को वो एंजॉय नहीं कर पाता और धीरे धीरे वो नर्वस, उदास होते जाता है, सैड रहता है। मतलब आजकल काम करने का मन नहीं करता सर, एनर्जी नहीं है sir. Again weakness, again direct loss में आएगा। <clears throat> सर कमजोरी लगती है सर, वीकनेस लगता है सर, कोई भी चीज़ ऐसा करो तो थकान आ जाती है सर जल्दी। ये सारे जो लॉसेस है ये डायरेक्ट लॉस है। हाँ, तो इनडायरेक्ट लॉस की मैं जब बात कर रहा हूँ तो मूड चेंजेस आते हैं। अगर आप खाना नहीं खा रहे हो प्रॉपरली, आप पूरा बैलेंस डाइट नहीं ले पा रहे हो तो मूड चेंजेस आते हैं, डिमेंशिया होता है, अल्जाइमर्स डिजीज होता है, ऐसे जो इनडायरेक्ट लॉसेस होते हैं। तो डायरेक्ट मतलब खाना कम खाने की वजह से होने वाले डायरेक्ट, इसके अलावा जो भी है वो इनडायरेक्ट। लेकिन इसके बीच में कोई ऐसा स्ट्रिक्ट लाइन नहीं है कि ये दोनों को ऐसा दूर कर दिया जाए। तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट काफ़ी बार मिक्स भी होते हैं। सो चलिए अभी हम ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट जानने के बाद हम आगे बढ़ते हैं कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। अब इसमें कुछ जगह आपको पता चलेगा डायरेक्ट, कुछ जगह पता चलेगा इनडायरेक्ट, और कुछ जगह लगेगा ये डायरेक्ट है या इनडायरेक्ट है, ये दोनों मिक्स है। मुझे, मैं आपको बता दूं तीनों चीज़ों में आप सही हो, लेकिन फिर भी कोई सवाल आता हो इस पे तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा और मैं पर्सनली उसका आंसर दूंगा आपको। चलिए अब डेंजर्स की तरफ बढ़ते हैं। जो dangers of diet, dangers of pancreatitis diet, pancreatitis diet का खतरा क्या किस तरह का हो सकता है। सबसे पहले बात करेंगे मेडिकल खतरा क्या है। मेडिकल खतरा यह है कि आपको बहुत सारे विटामिन की कमी होने वाली है, vitamin B one, B twelve, then vitamin D three, calcium की कमी होने वाली है। ये तो आपके जान पहचान के विटामिन और माइक्रो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स है, न्यूट्रिएंट्स है, लेकिन बहुत सारे ऐसे हैं जो आपके जान पहचान के भी नहीं है, मतलब क्रोमियम, सेलेनियम, पोटेशियम, और इससे भी और डीप अगर जाएंगे हम, फैटी एसिड्स का लॉस होता है, अमीनो एसिड्स नहीं मिलते हैं। मतलब जो आपके बॉडी के बिल्डिंग स्ट्रक्चर्स है, मतलब जब एक इमारत बनती है तो ईंट लगती है, उसे सीमेंट लगता है, रेती लगती है, ये ईंट सीमेंट रेत आपके शरीर में तो जा ही नहीं रहा।
तो जो बिल्डिंग ब्लॉक्स है बॉडी के, ये आपके बॉडी में नहीं जा रहे हैं, तो आपका सेल सिकुड़ रहा है, सेल सिकुड़ रहा है, बॉडी सिकुड़ रही है, फैट गायब हो चुका है, तो वेट लॉस होना तो लाजमी है। तो सबसे पहला मेडिकल जो प्रॉब्लम आता है वो आता है विटामिन डेफिशिएंसीज, दूसरा आता है मिनरल डेफिशिएंसीज, तीसरा आता है माइक्रो न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसीज। अब ये तीन लॉस आने के कारण आपको जो बीमारी आती है उसमें हार्ट फेलियर भी आता है। जैसे विटामिन बी वन के डेफिशिएंसी बेरी बेरी से हार्ट फेलियर की तरफ जा सकते हैं। और डेफिशिएंसी तो ये आएगी बिकॉज आपको भी पता है कितना कम डाइट लेते हैं जो कंप्लीट डाइट पर है। और हाँ, चिंता मत कीजिएगा, मैं इसका मैं सोल्यूशन लास्ट में बताने वाला हूँ कि आपने किस तरह की सोच रखना चाहिए वो भी, ठीक है। तो डाइट से अगर करते हैं तो हार्ट फेलियर आता है, स्ट्रोक आता है, ब्रेन अटैक्स आते हैं। और जो बहुत स्ट्रिक्ट डाइट फॉलो कर रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा, जो बहुत स्ट्रिक्ट डाइट फॉलो कर रहे हैं वो इतनी सारे डेफिशिएंसीज के शिकार रहते हैं और इम्यूनिटी इतनी कम हो जाती है कि उनमें कैंसर जैसी बीमारियां ज़्यादा जल्दी पनपती है। कैंसर बहुत फास्ट आता है। देखिए बहुत सिंपल है, अगर किसी सेल को कोई मतलब पूरे बॉडी को ही नहीं मिल रहा है ना खाना, तो पूरे बॉडी के सारे सेल्स को खाना नहीं मिल रहा है। अब उसमें Pancreatitis का तो जो सेल्स है वो तो बीमार है, अब बीमार है तो उसे खाना चाहिए और आप खाना नहीं दे रहे, तो अल्टीमेटली वो सेल मल्टीप्लाई होना शुरू होता है बिकॉज उसे उससे जद्दोजहद है कि मुझे खाना मिलना चाहिए। और जब ये मल्टीप्लिकेशन अनलिमिटेड हो जाए तो ये कैंसर में तब्दील हो जाता है। तो मेडिकल बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस आते हैं। इनफैक्ट इम्यूनिटी कम होने के कारण बहुत सारे इन्फेक्शंस, जैसे आपने भी देखा कोविड, सो ऐसे बहुत सारे इन्फेक्शंस, न्यूमोनियाज, इसके भी शिकार होने की संभावनाएं बढ़ती है। और ऐसे पेशेंट इम्यूनिटी कम जिनकी हो गई है, बहुत कम जिनकी हो गई है, वो किसी भी तरह के बीमारी में जल्दी ठीक नहीं होते हैं, वो उभरते नहीं है बीमारी से। तो ये सबसे बड़ा खतरा है कि आप बीमारी से उभर नहीं सकते बिकॉज इम्यूनिटी नहीं है, आपको मेडिसिन नहीं ले पाएंगे और आपको मेडिसिन, आपकी बॉडी आपको मेडिसिन को सपोर्ट नहीं करेगी। तो ये मेडिकल बहुत बड़ी लिस्ट हो गई, और भी इससे ज़्यादा लिस्ट है। अगर आप चाहते हैं कि इसका पार्ट टू बनो और ज़्यादा डीप में स्पेसिफिक जाऊँ तो कमेंट सेक्शन में मेंशन ज़रूर कीजिएगा, मैं उस पर भी वीडियो बनाऊंगा। लेकिन आज मैं आपको ऊपरी ऊपरी तौर पर इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ ताकि आपको आइडिया आ जाए कि सिर्फ डाइट के भरोसा नहीं रहना चाहिए। आप सोचेंगे फिर डाइट के भरोसे नहीं रहे तो और क्या करे, चिंता मत कीजिए, वो भी मैं आखिर में आपको बताने वाला हूँ। इसके बाद आता है पर्सनल लेवल पर। पहला नुकसान होता है मेडिकल लेवल पर, दूसरा पर्सनल लेवल पर क्या नुकसान होता है। पर्सनल लेवल पर तो मैं कहूँगा ये Pancreatitis Diet वाले जो पेशेंट्स है, मैं काफ़ी सारे पेशेंट्स की स्टडी करके बता रहा हूँ, ये सारे जनरली एक तो बहुत एंशियस होते हैं, बहुत चिंता में होते हैं, बहुत टेंशन में होते हैं।
देखिए, अभी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, आप जो भी एग्री करते हैं कमेंट में लिख दीजिएगा यस सर मुझे ये होता है, ताकि बाकी लोगों को भी रिलेट कर पाए। क्योंकि देखिए हर कोई तो लिख नहीं पाएगा, जिसमें लिखने की हिम्मत है प्लीज़ ज़रूर लिखिएगा, बाकी लोगों को भी थोड़ा सा आप सपोर्ट कर पाएंगे। तो सो पहला आता है बहुत एंशियस होते हैं या फिर सैड, नर्वस और डिप्रेस्ड होते हैं। सो जो डाइट बहुत रेस्ट्रिक्टेड फॉलो करते हैं, सोचिए उनके ब्रेन में जो न्यूरोकेमिकल्स ज़रूरी है और उसके लिए जो माइक्रो न्यूट्रिएंट ज़रूरी है वो तो अवेलेबल ही नहीं है, वो नदारद है। तो मूड बहुत ही अनस्टेबल हो जाता है, मूड बहुत ही फ्लक्चुएटिंग हो जाता है, इसलिए इनका मूड स्टेबल नहीं रहता है, चिड़चिड़ापन लगता है। ज़्यादा से ज़्यादा जितने भी लोग Pancreatitis के हैं, अभी आप अगर देख रहे हैं और आप या आपके घर में किसी को भी Pancreatitis है, तो अगर वो चिड़चिड़ापन है तो लिखिए, लिंक में लिखिए लिखिए कि ये चिड़चिड़ापन तो ज़रूर होता है, मुझे भी होता है या मेरे भाई को होता है या बहन को होता है, ज़रूर लिखिएगा। मैं जानना चाहूँगा कितने लोगों को जो माइंड का जो स्ट्रेंथ है वो कम हो जाती है, वो कमज़ोर हो जाता है। सो इन्हें चिड़चिड़ फील होता है, गुस्सा जल्दी आता है, खाना नहीं खा पा रहे उससे भी गुस्सा आता है। तो अल्टीमेटली आप देखेंगे ये बड़े सेंसिटिव हो जाते हैं। आप इसे सेंसिटिव कहिए, आप इसे सेंटिमेंटल कहिए, आप इसे जल्दी हर्ट होने वाला कहिए, और आपके लिए जो मैच करता है वो वर्ड ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, ताकि बाकी लोग भी आपसे इंस्पायर होकर और लिख सके। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो यूनिक लग रहा है, अलग लग रहा है, पसंद आ रहा है, तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए, ताकि बाकी लोग भी आप ही की तरह इस पर कमेंट कर सके, आपको भी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बारे में जानकारी मिलेगी। सो पर्सनल लेवल पे पहले हमने देखा एंग्जाइटी आएगी या डिप्रेशन आएगा। दूसरा है कि डिप्रेशन इतना बढ़ सकता है कि सुसाइड के फीलिंग यानी कि आत्महत्या के विचार आ सकते हैं। तीसरी इंपॉर्टेंट बात, लाइफ के मेजर इवेंट जैसे फॉर एग्जांपल ये यंग लोगों में ज़्यादा होता है, तो मैरिज, शादी उसी उसी स्टेज का काम होता है। अब इतनी भयंकर तकलीफ होती है और ऐसी बीमारी है तो मेजॉरिटी लोग शादी करना नहीं चाहते। काफ़ी बार माँ बाप ज़बरदस्ती उनकी शादी करवा देते हैं, लेकिन मेजॉरिटी लोग शादी करना नहीं चाहते। वैसे दिल में इच्छा होती है, होती है कि करनी चाहिए, लेकिन बीमारी कहती है कि शादी करके भी क्या करोगे, ये बीमारी तो असंभव है। लेकिन फिर से यहाँ बता दूं, बीमारी असंभव नहीं है, बीमारी को पूरी तरह ठीक किया जा सकता है और इसे रिवर्स किया जा सकता है। सो आखिर तक बने रहिएगा ताकि मैं आखिर में आपको सोल्यूशन दे सकूं। देन उसके बाद जिसकी शादी हो चुकी है या वो जो शादी कर लेते हैं परिवार के कारण, परिवार के दबाव के कारण या इच्छा के कारण, उनको आप देखेंगे वो मतलब कंटिन्यू उसी में बिजी रहते हैं। Pancreatitis, ये दर्द ऐसा हो रहा है, आज गैसेस बने, आज दर्द हो रहा है, आज अजीब लग रहा है, आज ये हो रहा है, तो इतना ज़्यादा उसमें इन्वॉल्व होते हैं कि वो मैरिड लाइफ को एंजॉय नहीं कर पाते। देन दूसरा प्रॉब्लम एक और जो आता है मैरिड लाइफ में वो है उनकी सेक्सुअल एक्टिविटी बहुत कम हो जाती है। एक तो वो कमज़ोर हो जाते हैं, वीक हो जाते हैं, स्टैमिना नहीं बचता, मूड भी नहीं है, स्टैमिना भी नहीं है, डिप्रेस्ड भी है या एंक्शियस भी है, और कंटिन्यूस उनके दिमाग में सिर्फ बीमारी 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 ने घर कर लिया है। तो शादी का एंजॉयमेंट कहाँ और सेक्स कहाँ, ये सारी चीज़ें काफ़ी पीछे छूट जाती है, तो वो लाइफ को एंजॉय नहीं कर सकते। पर्सनल लेवल पे एक और जो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि उनके लाइफ के गोल्स ख़त्म हो जाते हैं। मैंने काफ़ी लोग देखे हैं ऐसे यंग लड़के, वो कहते हैं सर ये बड़ा आदमी बनने की इच्छा थी सर, इंजीनियर बनना था सर, फॉरेन जाना था सर, जॉब भी मिल गया था सर, लेकिन ये बीमारी ने ना सारे चक, चप, सारे सपने चकनाचूर कर दिए। अगर आप भी ऐसे ही में से हैं तो ज़रूर लिखिएगा कि इस बीमारी के अगेंस्ट, देखिए सिर्फ सोच के नहीं होगा, इस बीमारी के अगेंस्ट आपको फाइट करना है। तो लिखिए कि कौन से गोल्स, कौन से सपने, लाइफ के कौन से इवेंट्स को इस बीमारी के कारण आप नहीं अचीव कर पाए, और कौन से, जो, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपसे छूट चुकी है इस बीमारी के कारण। जितना आप लिखेंगे उतना आपका अंदर का दृढ़ निश्चय होगा कि इस बीमारी से मुझे लड़ना है, और लड़ना ही नहीं है, जीतना भी है, चैंपियन बनना है। सो लिखिए कितना नुकसान किया इस बीमारी ने। सो जो Pancreatitis Diet, आप सिर्फ डाइट पे बेस्ड है, मतलब आप इलाज नहीं कर रहे, तो अगर डाइट पे बेस्ड है, कमजोरी भी आ रही है, वीकनेस भी आ रहा है, धीरे धीरे जीवन के प्रति आपको एक, एक इंटरेस्ट खत्म हो रहा है आपका, डिप्रेशन में जाएंगे और वीकनेस के कारण बाकी चीज़ें भी नहीं कर पाएंगे। अब आते हैं कि इस डाइट के कारण सोशल लेवल पर क्या प्रॉब्लम होती है। एक उदाहरण देता हूं मैं। एक यंग लड़का, स्मार्ट, डायनामिक, बहुत सोशलाइजिंग, बहुत सारा बड़ा फ्रेंड सर्कल, और वो मतलब रोज पार्टीज करना, वीकेंड में तो पार्टी कंपलसरी, खाना के लिए जाना, पीने के लिए जाना, बढ़िया रेस्टोरेंट्स में जाना। आज ये अटैक आने के बाद सब बंद हो गया है। मतलब उनको, उनको खाना नहीं है, उनको सारा रेस्ट्रिक्शंस देना है, वो सोशल सर्कल में जा ही नहीं पाते। वो फ्रेंडशिप, वो कॉन्टैक्ट्स, वो रिलेटिव्स, उसमें जाने में एक तो उन्हें एम्बेरसमेंट फील होता है, या अंदर से ही ऐसा फील होता है कि बस नहीं जाओ। तो सोशल लाइफ तो काफ़ी हद तक, काफ़ी हद तक डिस्टर्ब हो जाती है। और स्पेसिफिकली ये सिर्फ बीमारी के कारण नहीं होता। देखिए माइग्रेन का भी अटैक आता है, लेकिन ये लोग सोशलाइज कर सकते हैं। Pancreatitis में डाइट की वजह से, खान पान में रेस्ट्रिक्शन की वजह से सोशल लाइफ वैसे ही मेजॉरिटी खत्म हो जाती है। अगर आप एग्री करते हैं तो ज़रूर लिखिएगा, और हाँ एग्री नहीं करते हैं कि कुछ लोग ऐसे भी है, मैंने एक से ऐसी बात की थी, नहीं सर बोले इतना रेस्ट्रिक्शन नहीं रखता हूँ मैं, लेकिन रेस्ट्रिक्शन नहीं रखता हूँ तो सोशलाइज कर सकते हैं। पूरा रेस्ट्रिक्शन रखते हैं तो सोशलाइजेशन बिकम बिग जीरो। एक अंदर से फीलिंग आता है कि यार हम सोसाइटी से अलग है, खा नहीं सकते, पी नहीं सकते। मतलब मैं वैसे भी पीना प्रमोट नहीं कर रहा हूँ कि कोई अल्कोहल ले, लेकिन एक तरह का अबेंडन्ड फीलिंग आता है कि यार मैं अकेला पड़ गया, अकेला हूँ, अबेंडन्ड हूँ, अलूफ हूँ, कोई नहीं मेरे साथ में। मतलब इस तरह की बीमारी तो किसी को नहीं है ना, तो चलिए छोड़ो, मैं जाता ही नहीं हूँ, क्यों मेरे कारण मैं किसी और को तकलीफ दूँ। सो ये सोशल प्रॉब्लम्स भी आते हैं। अब बहुत सारी लिस्ट है। देखिए, अगर आप बीमारी का इलाज नहीं करते हुए सिर्फ डाइट पर डिपेंड है, ये सारे प्रॉब्लम्स आपको आज नहीं तो कल फेस करने पड़ेंगे। अब इसमें करना क्या चाहिए, चलिए मैं आपको बहुत एक दो मिनट में आपको बता दूं कि क्या करना चाहिए आइडियली। क्या डाइट फॉलो ना करें? और डाइट फॉलो नहीं करेंगे तो अटैक आ जाएगा। अच्छा, फिर डाइट फॉलो करते हैं तो सर डाइट फॉलो करते तो इसमें जो जितनी चीज़ें आपने बताई इसमें से काफ़ी चीज़ें तो मैं अभी भी भुगत रहा हूँ। ओ माय गॉड, क्या करें फिर, फॉलो करें या नहीं करें? तो चलिए मैं सोल्यूशन बता देता हूँ आपको। मैं और कुछ बताने वाला था आपको कि फॉलो करे या नहीं करे, फॉलो करे या नहीं करे, ये सोचने से बेहतर ये है कि इलाज करें ना। देखिए, जो अभी तक आप करते आए हैं वही करते रहेंगे तो डाइट तो आपको फॉलो करना पड़ेगा, और डाइट फॉलो करेंगे तो उसके इतने सारे नुकसान भी आपको झेलने पड़ेंगे। तो करना क्या चाहिए, चलिए पहला पॉइंट है, पहला पॉइंट जो याद रखना है आपने, हमेशा के लिए याद रखो, मैं डाइट के अगेंस्ट नहीं हूं। Pancreatitis Diet फॉलो करने वालों को मैं बता दूं, मैं डाइट के अगेंस्ट नहीं हूं। पहला पॉइंट पर याद जो रखना है आपको वो है डाइट इज टेम्पररी. जी हाँ, ये दिमाग में फिट कर दीजिए, डाइट इलाज नहीं है। डाइट सिर्फ टेम्पररी उस पेन को, पेन से बचने का उपाय है, टेम्पररी, कुछ दिन के लिए। मैं रिपीट कर रहा हूं, टेम्पररी है, कुछ दिन के लिए है। सो डाइट आप जिंदगी भर करने का प्लान बना रहे हैं, मतलब आप जिंदगी भर बीमार रहने का प्लान बना रहे हैं। मुझे पता है इसमें आपके कुछ सवाल जरूर आएंगे, मैं चाहूंगा कि वो सवाल कमेंट सेक्शन में आए ताकि फिर मैं उसके ऊपर आपको वीडियो बना सकूं। ये वीडियो ऑलरेडी लंबा हो रहा है, मैं एक मिनट में से खत्म करना चाहूंगा। सो पहला डाइट इज टेम्पररी दिमाग में फिट कर दीजिए, डाइट कोई परमानेंट सोल्यूशन नहीं है, ना ही अपने इसे रखना चाहिए। दूसरा पॉइंट जो मैं चाहता हूं कि आप याद रखें, root cause treatment is permanent. देखिए, कहीं भी जाइए दुनिया में, कुछ भी कीजिए, लेकिन बीमारी को जड़ से खत्म करने वाला उपाय कीजिए। कुछ भी, आप कहेंगे सर कहाँ मिलेगा? देखिए, मैं बहुत सारे वीडियोस में बता चुका हूँ, आपके आजू बाजू में ढूंढ लीजिए। बीमारी को जड़ से खत्म करने वाला उपाय आपको ढूंढना है। आप कहेंगे सर मुश्किल है, मैं कहूँगा मुश्किल है लेकिन असंभव नहीं है।
मिल जाएगा। इसके बारे में कुछ और आपको खुलासा चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं उस पर अलग से वीडियो बनाऊंगा। ये वीडियो लंबी होती जा रही है, मैं इसे शॉर्ट रखना चाहूँगा ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर सके। और हाँ, जो लोग पहली बार देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि मैं इसके पर आगे जो वीडियोस बनाऊंगा वो आपके लिए और भी काम की रहेगी। तो जितना आप सब्सक्राइब करेंगे उतने ज़्यादा वीडियोस आपको मिलेंगे। बेल आइकन भी दबा लीजिएगा। और किसी से वीडियो अगर आपको लगता है कि ये फ़ायदे का वीडियो है, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, तो शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपने अगर शेयर कर दिया तो वो बंदा समझेगा कि ये वीडियो आपने इसे आ, आपने इसे पसंद किया है, आपके लिए काम की इंफॉर्मेशन है। मैं रिपीट कर दूं, सबसे बड़ी information, diet is temporary, treatment is permanent. Diet is temporary, treatment is permanent. दो पॉइंट हो गए। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको ध्यान रखना है, आपकी जिंदगी बेशकीमती है, लाइफ इज प्रेशियस. आप क्यों अपनी लाइफ को बीमारी के द्वारा, बीमारी के हाथों छोड़ रहे हो? देखिए, मुझे ये पता है कि आप सोच रहे होंगे कि इलाज में अभी बहुत जगह जाकर आ गया हूँ, फ़ायदा नहीं हुआ, अभी कोशिश करूँ कि नहीं करूँ। मैं आपको बता दूँ, आप अस्पताल में जाने ही वाले हो, बिकॉज जो लोग सिर्फ डाइट के भरोसे रहते हैं इनको बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस आते हैं, उनको नेक्रोसिस भी होने वाला है, उनका पैनक्रियाज एट्रोपी भी होने वाला है, मतलब आपको वैसे तो बहुत सारा खर्चा आने वाला है। तो कहीं ना कहीं से Root Cause Treatment के लिए ढूंढिए, बिकॉज लाइफ इज प्रेशियस. अगर आप ये पॉइंट के साथ एग्री करते हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और एग्री नहीं करते हो तो भी ज़रूर बताइएगा। और अगर आप चाहते हैं मैं किसी और टॉपिक पर वीडियो बनाऊं तो ये भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। तब के लिए मैं दुआ करता हूं कि आपको एक बड़ी शानदार हेल्थ मिले, एटलीस्ट वो समझ मिले जिससे आप आपकी शानदार हेल्थ पा सकते हो और उसे तैयार कर सकते हो। सो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, लड़ते रहिए, जीतते रहिए और चैंपियन बनिए। Bye bye.